अब मैं तुम सभी को कलरफुल हर्डल्स पर कसरत कराऊंगा।
हर्डल्स? वो तो बड़ी बड़ी रेसेस में यूज होता है सर।
यस गट्टू, मैं चाहता हूं आप सभी बच्चे फ्यूचर में बड़ी बड़ी रेसिंग्स में हिस्सा लें और जीते भी।
इंस्ट्रक्टर ने झटपट कलरफुल हर्डल्स ग्राउंड पर रख दिए।
अच्छा, तो अब सभी बच्चे इस कलरफुल हर्डल्स के सामने खड़े हो जाएं। पहले गौर से मेरी ओर देखना, ठीक है?
पीटी टीचर ने सबको इंस्ट्रक्ट कर दिया। अब पीटी टीचर ने अपना एक पैर ऊपर उठाकर हर्डल के ऊपर से होकर जंप लगाई। ऐसे कर टीचर ने सेवन हर्डल से नी जंप का रन लगाया।
समझ गए बच्चों? सभी इस तरह से करेंगे।
इसमें तो बड़ा मजा आएगा। लेकिन गट्टू, तुम तो PT Period में सरदर्द का बहाना करने वाले थे ना? अरे चिंकी प्लीज, पीटी टीचर सुन लेंगे। मुझे पूरा PT Period अटेंड करना है।
सभी हंस पड़े।
<laughs>
एक एक कर सभी ने सर की तरह हर्डल्स को रन किया।
वाह सर, बहुत मजा आया। यस सर, हमने नई पीटी कसरत सीखी। आपने अलग तरह की पीटी करवाई, इसीलिए हमने एंजॉय किया। मैं तो अगले सैटरडे का वेट कर रही हूँ।
बच्चे थक गए, लेकिन सभी ने एंजॉय किया।
गुड गुड, लेकिन अभी तक खत्म नहीं हुआ है।
सर, अभी और करना है।
हांफता हुआ बंटी बोल पड़ा और सभी हंस पड़े।
अरे बंटी, आज का पीरियड यहीं तक था। और हाँ, पीटी पीरियड को लेकर मैं कुछ अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ। हम हर सैटरडे होने वाले पीरियड के लिए दो मॉनिटर चुनेंगे जो सबको सामने खड़े होकर गाइड करेंगे।
क्या सर PT Period का मॉनिटर भी होता है?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं हर पीरियड में PT Period का मॉनिटर रखता हूँ। और हमारे अगले पीरियड के मॉनिटर है गट्टू और चिंकी। अगले शनिवार तुम दोनों सामने खड़े रहकर बाकी सभी बच्चों को पीटी के मूवमेंट कर गाइड करोगे।
लेकिन सर, क्या हम ठीक तरह से कर रहे हैं? हाँ सर, क्योंकि इससे पहले हमने ठीक से कभी पीटी किया ही नहीं है।
हाँ गट्टू चिंकी, मैंने तुम दोनों को ध्यान से देखा, तुम काफी अच्छी कसरत कर रहे थे, इसलिए तुम दोनों नेक्स्ट PT Period के मॉनिटर हो।
Thank you so much sir.
और इस तरह से गट्टू और चिंकी पीटी का असली मतलब समझ सके और उन्हें PT Period का मॉनिटर बनाया गया।